दोस्तों Web Stories के नाम पर बहुत सारी गलत इंफॉर्मेशन मार्केट में जो है स्प्रेड की जा रही है। जी हाँ, यूट्यूब के ऊपर ढेर सारे मिसलीडिंग वीडियोस आपको मिल जाएंगे जिसमें आपको बहुत सारी बातें फेक बताई जाती है। जी हाँ दोस्तों, Web Stories बनाने से लेकर एडसेंस में पैसा आने तक आपके साथ बहुत सारी मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन इंटरनेट के वर्ल्ड में शेयर की जा रही है। तो Web Stories की आखिर क्या असलियत है और एडसेंस की अर्निंग में क्या आपके साथ धोखा किया जा रहा है, ये आगे आपको इस वीडियो में पता ही चलेगा। यहाँ पे मैं आपको डिटेल Step By Step बताऊंगा कि जेन्युइन तरीके से आपको कैसे अपनी Web Stories बनानी है, कैसे उन्हें रैंक करना है और कैसे Web Stories से आप अच्छी खासी इनकम अपने लिए जनरेट कर सकते हो। और ना ही इनकम, आप अपने website के लिए, जो भी आपकी नई website है या फिर पुरानी website है, उसके लिए एक अच्छा खासा ट्रैफिक भी जनरेट कर सकते हो। तो चलिए सीधा शुरू करते हैं आज का ट्यूटोरियल। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपको कोई भी Web Stories बनानी है या फिर Web Stories से पैसे अर्न करने हैं तो सबसे पहले आपके पास एक डोमेन नेम होना चाहिए और होस्टिंग होनी चाहिए। मतलब इन सिंपल वेज में आपके पास एक website होनी चाहिए। अगर आप एक website नहीं खरीद सकते हो, आप कोई भी डोमेन नेम नहीं खरीद सकते हो, आप कोई भी होस्टिंग नहीं खरीद सकते हो, तो कैसे उसे फ्री में खरीदना है, मैंने इसके ऊपर वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप वो जाकर देख लीजिएगा। देखिए दोस्तों, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं जो जेन्युइन तरीका है Web Stories बनाने का और जेन्युइन तरीके से कैसे आपको ट्रैफिक जनरेट करना है उसके बारे में डिटेल में बताने वाला हूं। तो देखिए, एक बार आपका डोमेन जो है सेट हो गया, एक बार आपकी होस्टिंग सेट हो गई, तो उसके बाद सबसे जरूरी चीज जो होती है वो होता है Web Stories बनाने का प्लगइन। अब यहाँ पे मैं ये सब चीजें नहीं बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉग को रैंक करवाइए, पोस्ट लिखिए, ये सारी चीजें तो आपको करना ही है। पोस्ट अच्छे खासे आपको अपने ब्लॉग के ऊपर लिखना ही लिखना है। अगर ये सारी बातें मैं यहाँ पे आपको बताते बैठूंगा तो वीडियो अननेसेसरीली बहुत ही लंबा हो जाएगा। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप कोई भी Web Stories बनाना चाहते हो तो सबसे पहले आपके पास होना चाहिए प्लगइन। अब देखिए, Web Stories हमारे जो वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाकर ऐड न्यू के ऊपर अगर आप सर्च करोगे Web Stories के नाम पे तो ये पहला ही प्लगइन आएगा जो कि गूगल का है। जी हाँ, गूगल का ऑफिशियल प्लगइन है। तो मेरे तरफ से रिकमेंडेड प्लगइन यही है Web Stories का। इसको आपको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लेना है, बस यही चीज चाहिए आपको और कोई नहीं चाहिए। बाकी भी बहुत सारे प्लगइन्स अवेलेबल है मार्केट में, पर यहाँ पे Web Stories जो है बेस्ट प्लगइन है, गूगल के तरफ से है, ट्रस्टेड प्लगइन है, यही प्लगइन आपको यूज करना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आती है स्टोरीज बनाने के लिए वो है कंटेंट। जी हाँ, हमें अपने google web stories के लिए कंटेंट कैसे फाइंड करना है, तो कंटेंट फाइंड करने के लिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है। जो भी आपका क्रोम ब्राउजर ब्राउजर होगा, मैं यहाँ पे ये बंद कर देता हूँ, जो भी आपका क्रोम ब्राउजर होगा वहां पे जस्ट आपको कोई भी वी पी एन डाउनलोड करना है, जस्ट आपको कोई भी वी पी एन इंस्टॉल कर लेना है। और देखिए google web stories अगर आप यूनाइटेड स्टेट के लिए, यू के के लिए अगर करते हो तो यहाँ पे देखिए मेरे पास टच वी पी एन है और यहाँ पे मैं स्टोरीज बनाऊंगा यूनाइटेड स्टेट के लिए, यू के के लिए, तो आपको वही का लोकेशन सेट करना है। जो चीज़ें मैं यहाँ पे बता रहा हूँ Step By Step आपको करना है ताकि आप सही से अपने स्टोरीज के लिए जेन्युइन कंटेंट फाइंड कर सको। देखिए यूनाइटेड स्टेट को अगर आपको टारगेट करना है तो इंडिया में बैठकर आपको वी पी एन का यूज करना ही करना पड़ेगा, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट के अंदर आपको जो भी सी पी सी मिलेगा गूगल के एडसेंस के ऊपर वो बहुत ही ज्यादा मिलेगा और, और आपकी इनकम भी ज्यादा होगी। तो यहाँ पे मैं जो है यूनाइटेड स्टेट का लोकेशन ऑन कर लेता हूँ अपने वी पी एन के अंदर। ओके, एक बार लोकेशन ऑन कर दिया तो मैं एक बार इस ब्राउजर को रिफ्रेश भी कर लेता हूँ। और अब यहाँ पे मैं सर्च करूंगा बिंग। बिंग पता है ना किसका सर्च इंजन है, माइक्रोसॉफ्ट का। जस्ट उसको मैं यहाँ पे सर्च कर लूंगा, उसके होम पेज के ऊपर जाऊंगा। देखिए ये जेन्युइन तरीका है आ, कोई भी Web Stories के लिए कंटेंट फाइंड आउट करने का। और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, पर ये भी एक तरीका है और ये एकदम सिंपल तरीका है। अब देखिए आपने बिंग डॉट कॉम के ऊपर चले जाना और यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, जस्ट नीचे आना है। जस्ट आपको स्क्रॉल करके बिंग डॉट कॉम के ऊपर नीचे आना है। अब देखिए यहाँ पे डिफरेंट न्यूज़ आपको दिखाई दे रही है। अब हमने वी पी एन कहाँ का सेट करके रखा है, यू एस का। तो यहाँ पे जो भी जितनी भी न्यूज़ आ रही है, न्यूज़ आर्टिकल या फिर जो भी चीज़ें ट्रेंडिंग में चल रही है, वो सारे यू एस के ही न्यूज़ आ रहे हैं। तो यहाँ पे जितने भी आर्टिकल्स आपको दिख रहे हैं वो सारे यू एस के दिख रहे हैं। अब यहाँ से आपको कंटेंट मिलेगा आपके Web Stories के लिए। अब देखिए यहाँ पे आपको सर्च करना है लोकल न्यूज़। ध्यान रखिएगा आपको लोकल न्यूज़ ही यहाँ पे सर्च करना है, क्योंकि अगर आप लोकल न्यूज़ के ऊपर फोकस नहीं करोगे इंटरनेशनल न्यूज़ के ऊपर, जैसे अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे देखिए इलॉन मस्क से रिलेटेड एक न्यूज़ है। अब इलॉन मस्क एक ऐसा पर्सन है जो इंडिया में भी फेमस है, यू एस में भी फेमस है, all over the world famous है। अगर आप इंडिया में बैठकर इलॉन मस्क के ऊपर स्टोरी बनाओगे तो ये बहुत ज़्यादा चांसेस है कि google web stories आपकी स्टोरीज जो है वो ओनली एंड ओनली इंडिया में ही दिखाए, यू एस में वो नहीं दिखाएगी, क्योंकि इलॉन मस्क को इंडिया में लोग जानते हैं। तो यहाँ से कुछ ऐसे टॉपिक्स निकालने हैं जो लोकल टॉपिक्स होते हैं यू एस के, जैसे nurse across U K strike for the first time on fifteen to twenty December. मतलब यहाँ पे यू के के अंदर एक स्ट्राइक हो गई है पंद्रह से बीस दिसंबर के। अब ये जो हो गया ये लोकल टॉपिक हो गया। ऐसे ही लोकल टॉपिक आपको यहाँ से सर्च करना है और उसी के ऊपर आपको जो है स्टोरीज बनाने। अब दूसरा टॉपिक ये देखिए, ये पुतिन के बारे में कुछ तो आर्टिकल है। अब पुतिन के बारे में आर्टिकल आएगा, ऑब्वियसली सीरिया और वो रशिया का वॉर चल रहा है, तो इसीलिए ये जो टॉपिक है ये ऑल ओवर the world में फेमस है। हमारे इंडिया के अंदर भी इसके बारे में चर्चा होती है, इसलिए अगर आप पुतिन के बारे में यहाँ से आर्टिकल लिखोगे तो ये यू एस में जाने के चांसेस बहुत कम रहेंगे, इंडिया में ही रहेंगे। इंडिया के अंदर ही वो Web Stories आपकी जो है सर्कुलेट होगी। इसीलिए आपको यू एस के लोकल आर्टिकल सर्च करना है, लोकल न्यूज कर सर्च करना है। जैसे ये well Welsh woman thirty one stand trial for the alleged मतलब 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 कोई तो मर्डर का केस है वो। यहाँ पे ये जो है एक न्यूज़ आई है, तो ये भी आर्टिकल आप यहाँ पे चूज करते हो। ऐसे लोकल आर्टिकल आपको यहाँ पे चूज करना है। मैं फटाफट से एक आर्टिकल यहाँ से देख लेता हूँ। तो यही आपको करना है, कोई भी ऐसे पर्सन के बारे में Web Stories बनानी नहीं है जो इंटरनेशनली फेमस है, जो इंडिया में भी फेमस है। यू एस की लोकल न्यूज़ ही, लोकल न्यूज़ के ऊपर ही आपको Web Stories बनानी है। तो मैं फटाफट से यहाँ पे एक टॉपिक फाइंड कर लेता हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे मुझे जो है एक स्टोरी लोकल मिल गई है यहाँ पे। अब ये जो स्टोरी है ये स्टीफन हेनरी के नाम से। अब ये जो है ये बहुत अच्छे स्नूकर प्लेयर है। अब इंडिया के अंदर शायद ही स्टीफन हेनरीज के बारे में कोई जानता होगा। स्नूकर जो गेम है वैसे इंडिया में ज्यादा खेला भी नहीं जाता है। तो हंड्रेड एंड वन परसेंट इस टॉपिक के ऊपर अगर आप web story बनाओगे तो ये only and only U S और यू के में ही शो होगी, क्योंकि ये जो बंदा है स्टीफन हेनरी, इसके बारे में इंडिया में कोई नहीं जानता, और जानता भी होगा तो वो ज्यादा लोग नहीं होंगे। तो मैक्सिमम लोग इनको जानने वाले, इनको चाहने वाले यू एस और यू के में बैठे। इसीलिए आपको ऐसे ही लोकल टॉपिक सर्च करने हैं जो उनके देश के अंदर ट्रेंडिंग में चल रहे हैं यू एस और यू के में, पर वो टॉपिक उनके देश के अंदर ट्रेंडिंग में और पॉपुलर होनी चाहिए, उसी के ऊपर आपको जो है Web Stories बनानी है। इस तरीके से आपको अपनी Web Stories के लिए कोई भी कंटेंट सर्च करना है यू एस और यू के के लिए, इंडिया के लिए, तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो, ये आपको पता है। अब देखिए इसमें से ही कुछ लाइंस आपको उठा के अपने Web Stories के अंदर डालनी पड़ेगी, डायरेक्ट कॉपी और पेस्ट करके या फिर स्पिन बोर्ड का यूज करके आप कर सकते हो। अब यहाँ पे दूसरा टूल हमारा जो आता है स्पिन बोर्ड। स्पिन बोर्ड का यूज करके आप किसी भी सेंटेंस को जो है चेंज कर सकते हो। जी हाँ, अगर आपको अंग्रेजी आती भी नहीं, आप हिंदी जानते हो, आप कोई दिक्कत नहीं है। ऑनलाइन वर्ल्ड में बहुत सारे टूल आपके पास अवेलेबल है जो आपके लिए सेंटेंस को स्पिन करने का काम करेगी। अब देखिए ये सेंटेंस मैंने सीधा वहां से उठाया और यहाँ पे डाल दिया और बेसिक स्पिन के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। अब पूरा का पूरा सेंटेंस यहाँ पे आ, चेंज हो गया, जैसे आप ये यहाँ पे देख रहे हो। तो स्पिन बोर्ड का यूज करके भी आप सीधा जो है कॉपी पेस्ट करके अपनी Web Stories बना सकते हो, पर ये जेन्युइन तरीका नहीं है कॉपी पेस्ट का, मेरे तरफ से रिकमेंडेड नहीं है। आपको अगर सही में असलियत में अपने google web stories के ऊपर काम करना है तो थोड़ा बहुत कंटेंट के ऊपर आपको काम करना ही पड़ेगा। अगर आप लॉन्ग टर्म की सोच रहे हो, हाँ आप शॉर्ट टर्म की सोच रहे हो, आप एक महीना दो महीने के लिए सोच रहे हो, तो आप hundred and one percent definitely ये कॉपी पेस्ट वाली मेथड के ऊपर जा सकते हो। और ऐसा करके भी बहुत सारे लोग जो है अच्छा खासा एडसेंस इनकम जनरेट कर रहे हैं अपने लिए। तो चलिए मैं यहाँ पे फटाफट से हमारे जो है website के अंदर लॉग इन करके फटाफट से अपनी एक जो है गूगल स्टोरी बना लेता हूँ। तो मैं तो देखिए गूगल web stories बनाने के लिए हमें जो है एक बार हमने प्लगइन इंस्टॉल कर लिया तो यहाँ पे आपको स्टोरीज का ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखिए स्टोरीज का ऑप्शन, बस यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करके आपको डैशबोर्ड के ऊपर जाना है। डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको जो है कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा गूगल web stories के प्लगइन का। जी हाँ, यहाँ से आप जो है स्टोरीज बना सकते हो। अब देखिए गूगल की तरफ से ऑलरेडी जो है टेम्पलेट्स वगैरह बना के दिए हुए होते हैं। आपको कोई भी स्टोरी वगैरह बनानी होती है इसके लिए आपको ऑलरेडी इनबिल्ट जो है टेम्पलेट जो है दिए होते हैं। तो इन टेम्पलेट्स का यूज करके भी आप डायरेक्टली यहाँ पे आ, स्टोरी वगैरह बना सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे अगर कोई टेम्पलेट सेट करूँ, कोई भी टेम्पलेट, ओके, तो ये हम यहाँ पे यूज़ टेम्पलेट के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यूज़ टेम्पलेट के ऊपर क्लिक करने के बाद ये जो है गूगल वेब स्टोरी हमारे सामने जो है जैसी की वैसी आ जाएगी। जितने भी इसके अंदर स्लाइड्स हो गए, अब टोटल तेरह पेजेस है, तेरह पेजेस हमारे सामने यहाँ पे आ गए हैं। अब जस्ट हमें इसके अंदर जो है कंटेंट जो है चेंज करना है। मैं फटाफट से इसके अंदर हमारे आर्टिकल का कंटेंट डाल देता हूँ और आपको जो है गूगल web stories बना के दिखाता हूँ। ओके, तो यहाँ पे हमारी गूगल web stories जो है बन के तैयार हो गई। चलिए देखते हैं कैसे दिखती है। मैंने ज़्यादा कुछ सेंटेंस इसमें ऐड नहीं किए हैं, मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए जो है ये गूगल web stories यहाँ पे मैंने बनाई है। तो चलिए प्रीव्यू करके देखते हैं हमारी गूगल वेब स्टोरी कैसे बना दिख कैसे दिखती है। तो तो देखिए दोस्तों, सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात तो है आप जो है डिफॉल्ट टेम्पलेट जो है गूगल web stories में अवेलेबल है वो यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे ये आपको दिखा दिखा भी देगा कि आईफोन के ऊपर कैसे दिखती है, वन प्लस के ऊपर कैसे दिखती है। आप अपना डिवाइस भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो देखिए आपकी web story जो है कुछ इस तरीके से सारे फोन्स के ऊपर जो है दिखाई देगी। अब मैं यहाँ पे किसी एक के ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो है स्टोरीज दिखाई देगी और ये यहाँ पे रोल होगी। दोस्तों यहाँ पे एक पॉइंट आपको नोट करना पड़ेगा, जब भी आप अपने web stories के अंदर कोई वीडियो या फिर इमेजेस यूज करोगे तो वो कॉपीराइट फ्री ही यूज करो, क्योंकि अगर एक बार आपके website के ऊपर या फिर आपके स्टोरीज के ऊपर कॉपीराइट क्लेम आ गया तो आपका जो भी अर्निंग है वो जिसका भी फोटो है उसको जो है चला जाएगा। और दूसरी बात, गूगल को अगर ये पता चला कि आप इधर उधर से उठा के इमेजेस जो है अपने web stories के अंदर डाल रहे हो तो आपके web stories का रीच भी वो कम कर देगा और आपके website के ऊपर ट्रैफिक आना भी बंद हो जाएगा। इसलिए आपको हमेशा जेन्युइन तरीके ही यूज करने हैं अपने गूगल web stories जो है बनाने के लिए। कोई भी आर्टिकल कैसे सर्च करना है, आपको जो है कंटेंट कैसे सर्च करना है यू एस यू के के लिए मैंने ये यहाँ पे बता ही दिया है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपको गूगल web stories अगर बनाना है तो आपको यही जेन्युइन तरीका फॉलो करना है। आपको कोई और कहता है कि मैं आपकी गूगल web stories रैंक करके दूंगा, आपके website के ऊपर ट्रैफिक ला के दूंगा, तो दोस्तों उनके बातों में मत आइए, क्योंकि बहुत सारा फ्रॉड जो है गूगल web stories के ऊपर हमारे जो है यूट्यूब के ऊपर आजकल चल रहा है। यही जेन्युइन तरीका है। इस तरीके से आप टॉपिक फाइंड आउट करिए और स्टोरीज बना के पब्लिश करिए और धीरे धीरे करके आपकी स्टोरीज वायरल होना शुरू होगी और आपके website के ऊपर hundred and one percent traffic आएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दो और चैनल पे ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार, मोटिवेशन मिलता है। जय हिंद, वंदे मातरम।